हेलो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक होगा कि आप benzene से नाइट्रोबेंन्जीन, benzene से aniline या benzene से बेंजोइक अम्ल है, इन सबको कैसे बना सकते हैं। ठीक है, यानी कि कन्वर्जन टॉपिक होगा, अर्थात एक्सचेंज होंगे, या बोल सकते हैं कि आपको benzene से कई सारे एक्सचेंज करके दिखाने हैं, यानी कि कंपाउंड बनाने हैं, तो उनको कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं कि आपको क्या करना है, benzene का नाइट्रोबेंन्जीन में परिवर्तन करना है। अर्थात आपसे कहा जाएगा कि नाइट्रोबेंन्जीन बनाइए और किसके माध्यम से, तो benzene के माध्यम से। ये सही मायने में देखा जाए तो प्रोसेस है जिसको हम नाइट्रेशन के नाम से जानते हैं, यानी कि नाइट्रीकरण। ये आपका एक प्रोसेस है जिस पे टिप्पणी पूछी जाती है कि नाइट्रीकरण क्या है, आप इसके बारे में बताइए। तो देखो, नाइट्रेशन में होता क्या है कि आपको रिएक्शन करानी होगी नाइट्रिक अम्ल के साथ। ठीक है, किसी भी कंपाउंड की रिएक्शन जब आप नाइट्रिक अम्ल के साथ एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में कराओगे तो वो प्रोसेस आपका नाइट्रीकरण का होगा। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं रिएक्शन में क्या किया गया है कि benzene की अभिक्रिया सांद्र नाइट्रिक अम्ल के साथ सांद्र एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में साठ डिग्री सेल्सियस पर कराने पर नाइट्रोबेंन्जीन का निर्माण होता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, C six H six benzene लेना है, इसकी रिएक्शन एच एन ओ थ्री के साथ करानी है, प्रेजेंस आपको एच टू एस ओ फोर की दिखानी है और रिएक्शन को नाममात्र गर्म करना है साठ डिग्री सेल्सियस पर। क्यों? क्योंकि ये आपका नाइट्रिक अम्ल ऑलरेडी इतना रिएक्टिव होता है कि ज़्यादा गर्म नहीं करना पड़ता, ऑटोमेटिक रिएक्शन शुरू हो जाती है। तो यहाँ आपका ये जो एच एन ओ थ्री है इसमें आपका नाइट्रो समूह मिल जाएगा, तो नाइट्रो समूह वही आपका benzene में ऐड हो जाएगा और जहाँ पर ये नाइट्रो समूह लगा है तो वहाँ से एक हाइड्रोजन आपको मिलेगा और इसी नाइट्रिक अम्ल से आपको ओ एच मिल जाएगा। तो इसी रिएक्शन में आप यहाँ पर प्लस एच टू ओ भी लिख सकते हो, यानी कि जल का एक अणु भी साथ में रिलीज होगा। तो जब आप benzene से नाइट्रोबेंन्जीन बनाएंगे तो इसी रिएक्शन को आपको दिखाना होगा। ठीक है, अगली रिएक्शन है जिसमें से आपको क्या करना है कि benzene का aniline में परिवर्तन करना है। तो देख सकते हैं इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ऑलरेडी कई बार पूछा जा चुका है। तो इसमें भी आप देख सकते हैं इतना प्रोसेस आपका यहाँ पर भी सेम है, अर्थात नाइट्रेशन आपको सबसे पहले कराना है benzene का। तो benzene सांद्र एच एन ओ थ्री के साथ अपक्रिया करेगा सांद्र एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में साठ डिग्री सेल्सियस पर। तो सबसे पहले आपका बन जाएगा C six H five N O two nitrobenzene, और इस नाइट्रोबेंन्जीन का फिर आपको टिन और H C L, H C L आपको सामने रखना है, तो इसके माध्यम से रिएक्ट करवाना है किसको, नाइट्रोबेंन्जीन को। तो जब नाइट्रोबेंन्जीन एस एन और एच सी एल के माध्यम से अभिक्रिया करेगा तो हमें यहाँ पर aniline प्राप्त हो जाएगा, जिसे हम C six H five N H two के नाम से जानते हैं। इसको हम फेनिल एमीन भी कह सकते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट अभिक्रिया है और ऑलरेडी पूछी गई है और पूछी भी जा सकती है। ठीक है, अगला यहाँ पर कन्वर्जन है जिसमें से benzene का benzil alcohol में परिवर्तन करना है। तो देखो बच्चों, इतना प्रोसेस आपका टॉलुइन वाला है, यानी कि फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, जिसमें से आपको benzene की अपक्रिया C H three C L के साथ करानी है और उत्प्रेरक A L C L three इस्तेमाल करना है। ये A L C L three निर्जल रखना है। तो निर्जल A L C L three की उपस्थिति में जब benzene की अपक्रिया मेथिल क्लोराइड से आप कराओगे तो सबसे पहले आपका बन जाएगा टॉलुइन, जिसे हम C six H five C H three के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब इस टॉलुइन की रिएक्शन आपको करानी है यहाँ पर क्रोमिल क्लोराइड, जिसे हम C R O two C L two बोलते हैं, और ये रिएक्शन आपको करानी है सी सी एल फोर की उपस्थिति में, और उसके बाद में करना पड़ेगा इसका जल अपघटन। तो जब जल अपघटन करेंगे टॉलुइन का तो फिर हमें यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा benzaldehyde, जिसे हम क्या बोलते हैं C six H five C H O. और उसके बाद फिर इस benzaldehyde का हम सोडियम अमलगम की उपस्थिति में जल अपघटन करेंगे। ठीक है, तो ये आपका मरकरी में सोडियम को डिजॉल्व करके सोडियम का अमलगम बनाया जाएगा और उसके माध्यम से फिर हम benzaldehyde की रिएक्शन कराएंगे एच टू का सहारा लेके, तो हमें यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा C six H five C H two O H, C six H five C H two O H, जिसे हम क्या बोलते हैं benzil alcohol. तो ये एक आपका प्रोसेस है जिसके माध्यम से आप आसानी से benzene से benzil alcohol भी प्राप्त कर सकते हो। ठीक है, तो बच्चों आज के वीडियो में हम लोगों ने तीन कन्वर्जन देखे, जिसमें से पहला कन्वर्जन था कि benzene से नाइट्रोबेंन्जीन कैसे बना सकते हैं, दूसरा था benzene से aniline कैसे बना सकते हैं, और तीसरा क्वेश्चन था benzene से बेंजोइक अम्ल या benzil alcohol कैसे बना सकते हैं। ठीक है, तो तीनों इम्पॉर्टेंट आपके परिवर्तन हैं, what happens के दृष्टिकोण से बहुत बार पूछे गए हैं और पूछे भी जा सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला प्रश्न आपका, जिसमें से benzene की रिएक्शन आपको करानी है किसके साथ, किसके साथ करानी है, तो एच एन ओ थ्री के साथ करानी है और सांद्र एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में करानी है। तो ये आपको कई बार पूछा गया है प्रश्न और आगे भी पूछा जा सकता है। तो आप इन सब प्रश्नों को या इन सब what happens को या बोल सकते हैं कन्वर्जन्स को आप रिकॉल कर लेना या प्रैक्टिस कर लेना, जिससे कि सही से याद हो जाए। और बोर्ड के एग्ज़ाम में अक्सर पूछे जाते रहते हैं और पूछे भी गए हैं और आने वाले एग्ज़ाम्स में भी पूछे जा सकते हैं। जो भी आप केमिस्ट्री से रिलेटेड एग्ज़ाम देंगे उनमें पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। बच्चों वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। धन्यवाद।